अच्छा जी, जिस तरह हमेशा आपको मैं बताता हूँ कि किस तरह पाकिस्तान में इन्होंने आग जो है, मज़हब की आग जो है बढ़ाई हुई है, और ये आहिस्ता आहिस्ता इसका जो टेम्परेचर है ना वो ऊपर जाता जा रहा है। और उसकी वजह यही है कि किस तरह जब आप आग लगाते हैं, जब आप मुआशरे में इंटॉलरेंस फैलाते हैं, तो ज़ाहिर बात है ये बड़ा पुराना कौल है कि हमसाये के घर आग लगेगी तो आपके घर भी आग लगेगी। जो नीरो की बड़ी मशहूर आग है, मशहूर ज़माना, फायर ऑफ लंदन भी है, तो पूरे पूरे नेबरहुड्स तबाह हो गए। तो उसी तरह जो ये नज़रियाती आग भी जो होती है वो भी जब आप लगाते हैं तो ये मत समझना कि आप बच जाओगे। जैसे भी मैंने आपको बताया शुरू में कि किस तरह अब ये मोहम्मद हिजाब ने जो आग लगाई हुई है उस उसकी जद में दूसरे मुसलमान आ रहे हैं। मुफ्ती अबू लैथ के घर के ऊपर हमला हुआ और ये हर जगह पे छलांगे मारते हैं, हर जगह पे शरारतें हो रही हैं। उसी तरह इन्होंने क्या किया, पाकिस्तान में ब्लास्फेमी की एक आग है। ब्लास्फेमी के ऊपर पूरी दुनिया में मुसलमान उस तरह रिएक्ट नहीं करते जिस तरह पाकिस्तान में करते हैं। और ज़ाहिर बात है जब इनको क्रिश्चियंस नहीं मिलते, हिंदू नहीं मिलते, तो ये आपस में एक दूसरे को मार रहे होते हैं, आपस में एक दूसरे के ऊपर ब्लास्फेमी के केसेस लग रहे होते हैं। हम काफ़ी इस तरह की खबरें शेयर कर चुके हैं जहाँ पे एक मुसलमान ने दूसरे मुसलमान को, वो एक बड़ा मशहूर फैसलाबाद का जो बैंक था उसने अपने बैंक मैनेजर को मार दिया, जो गार्ड ने, दोनों मुसलमान थे, दोनों मेरा ख्याल बरेलवी थे या पता नहीं एक देवबंदी था या जो भी था। इस तरह के बेत और शियों के ऊपर लगते रहते हैं। अभी एक पिछले महीने एक शिये आल शिये मौलवी को कुल्हाड़ियों से कत्ल करके मारा उसने गुस्ताखी के नाम पे। तो ये गुस्ताखी का जो इन्होंने शोशा छोड़ा, इस आग में अब तुम सब जलोगे। मज़े की बात ऐसी है कि मुसलमान खुद बड़ा डरते हैं इस बात पे कि कहीं उनके ऊपर भी गुस्ताखी का मुकदमा ना या इल्ज़ाम ना लग जाए। किसी ने मुझे बताया कि वो किसी को ना, एक वो था एक चवल सा आदमी, उसके ऊपर ना किसी ने कोई शरारतें करनी शुरू कर दी, उसको, हाँ, वो बड़ा इस्लाम का बनता था, उसके ऊपर पता नहीं कि कुछ लोगों ने ना उसके ऊपर गुस्ताखी के इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया, वो भाग गया डर के <laughs> वो दौड़ ही गया। उसने कहा यार ये तो मुझे मार देंगे, मेरे अपने मुसलमान भाई मुझे मार देंगे। तो ये ऐसी ऐसी इन्होंने आग खड़ी की हुई है कि आपस में ही ये जलते हैं। तो इतना ज़बरदस्त किस्म का ये वाक़या हुआ जो किसी ने अभी मेरा ख्याल इसको उस तरह से ख़बर शेयर नहीं की गई कि किस तरह ये इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद के थाने के ऊपर कोई 20-25 लोगों ने हमला कर दिया थाने के ऊपर।
क्योंकि एक बंदे को अंदर उन्होंने पकड़ा था जिसके ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम था, पुलिस ने उसको पकड़ा हुआ था। वो भी मुसलमान ही होगा, पता नहीं उसकी डिटेल्स वगैरह नहीं रिलीज़ की, और उसकी खबर भी नहीं आई कि कोई बंदा अरेस्ट हुआ है गुस्ताखी के ऊपर। तो ये कोई और एक और बंदा कोई अरेस्ट हो गया गुस्ताखी के ऊपर जिसकी डिटेल्स नहीं पता। तो ये बंदा गुस्ताखी के इल्ज़ाम के ऊपर उसको पकड़ा और कोई 25-30 के करीब लोग लाठियां पकड़ के पुलिस स्टेशन गए। उन्होंने पूछा भी वो आपके पास एक बंदा है जो गुस्ताखी के इल्ज़ाम में है, तो उन्होंने कहा हाँ हाँ जी होगा। तो उन्होंने फिर धक्के पेल करके पुलिस वालों को मार पीट के अंदर घुस गए और उस बंदे को मारने की कोशिश की जान से। लेकिन पुलिस वाले जो थे उन्होंने अपने आप को बेचारों ने अपने आप को खुद लॉकअप में बंद कर दिया। <laughs> ताले तुले ताले तुले लगा दिए सारी बात। जेल के अंदर जाना मुश्किल होता है, वो दफ घुस गए और उन्होंने कॉल कर दी बाकी की पुलिस को। तो बाकी की पुलिस आई सही तरीके से जो होती है you know rescue, police को रेस्क्यू करने एक और पुलिस आई। <laughs> वो एक जुगत थी कि कि ए पुलिस च होंदा सी पहले, तो उसने पुलिस वाले ने ये अपने आप को बचाने के लिए पुलिस पुलिस को फ़ोन कर रही होती थी <laughs> कि पिटाई होने लगी हमारी। तो वैसे ही हुआ कि पुलिस ने उन्होंने अपनी बैकअप को बुलाया और फिर तकरीबन एक घंटे के बाद लड़ तड़ के उन्होंने लोगों को इधर उधर भगा भगू दिया। तो उसके बाद ये पुलिस वाले जो हैं उस लड़क उस जो जो मुलजिम है, मुलजिम जिसके ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम है, उसको कहीं और जगह, किसी और अनडिस्क्लोज्ड जगह पे ले गए, गुमनाम जगह पे ले गए, ऑफ the radar. और ये खबर दो दिन पहले की, अठारह मई की। तो वो, वो ये ये तो स्वाब बना दिया ना इन्होंने कि एक गुस्ताख मारो सीधा जन्नत जाओगे। अच्छा जाना जाना जूना नहीं होता, छुतर छुतर पड़ते सब निकल जाते। वो आपको वीडियोस मैंने दिखाई थी आशिक रसूलों की, जब पुलिस ने उनको पकड़ के पेला तो कह रहे हैं पुलिस वाले <laughs> पुलिस वालों को अपना अब्बू बना दिया उन्होंने। <laughs> पुलिस वाले भी बड़े शरारती, वो भी उनसे इस तरह के नारे लगवाते हैं कि कहो कि मैं आपका अब्बू हूँ। <laughs> तो ये ये इन्होंने अनफॉर्चुनेटली इस तरह की आग लगा दी है कि इसमें बच्चों आप कोई भी नहीं बचेगा। सब डरते हैं, सब डरेंगे, बात करते हुए डरेंगे। मुसलमान मुसलमान के सामने बात करते हुए डरेगा। आप लोगों ने इतना चार्ज अप अपना एनवायरनमेंट को कर दिया, तो ठीक है, हम तो बाहर बैठ के पॉपकॉर्न खा रहे हैं, हम देखेंगे आपकी कि आप किस तरह अपने पैरों पे कुल्हाड़ियाँ मार के जो जिस मुल्क को आपने अपनी अकलियतों के लिए हराम किया एक तरीके का, आपकी अकलियतें सांस भी बेचारे डर डर के लेते हैं कि कहीं उनके ऊपर गुस्ताखी का इल्ज़ाम ना लग जाए, कि कहीं जो क्रिश्चियन नर्सें काम करते हैं अगर उनसे कोई आपकी कोई अरबी में लिखी हुई चीज़ के ऊपर उनके नपाक हाथ भी लग गए तो उनके ऊपर इल्ज़ाम लग जाएगा गुस्ताखी का। तो अल्लाह है तो नहीं, लेकिन आप लोग खुद ही कहते हो ना अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, तो वो अल्लाह की लाठी नहीं होती, वो ये निज़ाम है, ये ये कुदरत का एक निज़ाम है कि आप जो जैसी करनी होती है वो ऐसी कभी कभार भरनी भी होती है, हमेशा नहीं। बहुत सारे लोग दो नंबरियाँ करके बच भी जाते हैं, लेकिन हो भी जाता है। लेकिन मुआशरे में क्योंकि वेरिएबल्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जब लाखों लोग चवलें मार रहे हैं तो वो चवलें आपके सामने आएंगी आएंगी।
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पर ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।